प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट और प्रेम इनके जीवन में रहता कैसा है सबसे पहले मेश राशी प्रेम में अक्सर इनके भटकाव होता है इनकी चंचलता की वज़े से प्रेम इनका ठिक नहीं पाता लेकिन अगर प्रेम इनका ठिके अगर प्रेम में भटकाव ना हो तो प्रेम इनके लिए भाग्यशाली होता है, प्रेम इनकी किस्मत को बदल देता है व्रिशब राशी प्रेम करते हैं और बड़ी मजबूती से बड़ी शिद्दत के साथ उसे निभाते हैं लेकिन प्रेम के मामले में अक्सर इनको तकलीफ का सामना करना पड़ता है अवजूद जरूर होता है मिथुन राशी मिथुन राशी वालों को प्रेम की सुविधा और सफलता दोनों मिलती है और जीवन में सही मौके पर सही प्रेम इनको मिलता है लेकिन आगे चल करके उस प्रेम की वज़ा से दुविधा भी होती है और तनाव भी होता है यानि लव लाइफ जो है वो मिथुन राशी वालों की शुरुआत में तो बहुत अच्छी होती है लेकिन आगे चल करके ये लव लाइफ बिगड़ती है खराब होती है करक राशी प्रेम के मामले में सबसे ज़्यादा जिस राशी को मुश्किल उठानी पड़ती है या जो राशी इमोशनली सबसे ज़्यादा तकलीफ पाती है वो राशी है करक राशी करक राशी के लोग बहुत जल्दी इमोशनली अटैच हो जाते हैं जुड़ जाते हैं तो अगर संभव हो तो प्रेम के मामले में जल्दबाजी ना करें क्योंकि आप भावनात्मक रूप से बहुत जल्दी जुड़ेंगे और दूसरा व्यक्ति आपका प्रियोग करके आपको छोड़ देगा तो प्रेम के मामले में जल्दबाजी ना करें तो प्रेम से आपको लाब हो सकता है सिंगराशी, डॉमिनेटिंग प्रेम, पोजेशन वाला प्रेम कि मैं जिससे प्रेम करता हूँ, उसके साथ कोई और न जुड़े एक कमांडिंग प्रेम होता है सिंगराशी वालों का और बड़ी इमानदारी से करते हैं अगर ये लोग प्रेम करें, आम तोर पे सिंग वाले प्रेम के चक्कर से बचते ही हैं फिर भी अगर ये लोग प्रेम करें, तो करियर में बड़े सफल होते हैं प्रेम इनके जीवन में सफलता और सुधार दोनों पैदा कर देता है इनके जीवन में जो कमी होती है, इनका प्रेमी उन कमियों को सुधार देता है कन्याराशी धन का मामला और स्वार्थ का मामला अक्सर इनको प्रेम में असफल कर देता है ये वहाँ पर जुड़ना चाहते हैं या जुड़ने जाते हैं जहां कोई फाइदा हो और पहले ही आपको बताया कि कैलकुलेशन से प्रेम नहीं होता है इसलिए चुकि ये बड़े कैलकुलेटिव हो जाते हैं कभी-कभी इस कैलकुलेशन की वज़ा से या किसी के पद प्रतिश्था या पोजीशन को देख के अगर आप प्रेम करते हैं तो वो प्रेम नहीं है वो अवसर वादिता है इसलिए ऐसा प्रेम इनका अकसर असफल हो जाता है इस एड को skip करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सलूशन ढूनना आसान प्रॉब्लम्स से सलूशन ता असरता नो यॉर फेट तुला राशी अकसर प्रेम की वज़े से इनको अपने पद और उचाई से हाथ धोना पड़ता है ऐसा देखा गया है हाना कि तुला वाले प्रेम के मामले में इमानदार होते हैं लेकिन फिर भी कभी कभी ट्रैप हो जाते हैं फस जाते हैं और उस चक्र में नुकसान होता है इनको इसलिए तुला वाले तराजू इसका सिंबल है तो बड़ा नाव तॉल के प्रेम करें थोड़ा सा इस समझें कि जिससे वो जुड़े हुए हैं वो कैसा है थोड़ा इस पर विचार करके चलें तो जीवन बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी अक्सर इनका विवाह का मामला अच्छा नहीं होता या जिससे चाहते हैं उससे शादी नहीं हो पाती लेकिन अगर व्रिश्चिक राशी वालों का प्रेम विवाह हो जाए जिससे प्रेम किया है उसी से शादी हो जाए तो जीवन के तमाम उतार चड़ाओ से बच जाएंगे व्रिश्चिक वालों के जीवन में उतार चड़ाओ बहुत होता है और अगर अपने प्रेमी के साथ ही जिससे इनका प्रेम है उसी के साथ विवाह हो जाए तो बिल्कुल जैकपॉट है इनके लिए जीवन के उतार चड़ाओ से बचे रहेंगे धनू राशी प्रेम की कीमत नहीं समझते आम तोर पर अपने में ही मगन रहते हैं और प्रेम की कीमत चाहे वो जीवन साथी का प्रेम हो चाहे वो वैसा भी प्रेम हो प्रेम की कीमत नहीं समझते प्रेम को बीच में ठुकराते हैं तिरसकार करते हैं और इसकी वज़ा से इन में soft बनिये, इमानदार बनिये, हर प्रेम में युद्ध करना जरूरी नहीं होता है मकर राशी, प्रेम के मामले में कमजोर राशी है और कुल मिलाकर प्रेम इनके लिए नुकसान दायक रहता है अक्सर आप देखेंगे मकर वालों को एक तरफा प्रेम करने के चक्कर में रहते हैं अपनी बात कह नहीं पाते और अक्सर प्रेम को लेके तक्रीफें उठाते हैं कुम्भराशी, इनके जीवन में आम तौर पर सही और सच्चे लोग इनको मिलते हैं जो इनको चाहते हैं, इनसे प्रेम करते हैं लेकिन ये समझ नहीं पाते कि कौन मेरा सच्चा प्रेम करने वाला है और कौन मेरे साथ केवल समय बिता रहा है तो अगर ये सच्चे प्रेम को, सच्चे इनसान को पहचाने तो प्रेम इनके जीवन के लिए बहुत अच्छा होता है और जीवन की बहुत सारी मुश्किलों से इनको बचा ले जाता है मीन राशी, इमानदारी से अगर ये प्रेम करें वैसे तो इमानदारी से करते हैं लेकिन अगर ये इमानदारी से प्रेम करें तो जो इनके जीवन में इनका प्रेमी होता है चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो वो इनको उचाईयों तक पहुँचा देता है यानि प्रेम इनके लिए भागयवान होता है लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है कि परिवार की जिम्मेदारियों के चक्कर में यe अपने प्रेम को तिलानजली दे देते हैं जिस वज़ा से जीवन में जितना सपोर्ट जितनी सफलता मिलनी चाहिए उतनी सफलता, उतना सपोर्ट इनको नहीं मिल पाता है